Assalamualaikum welcome to my cooking channel cook with Shireen Khazi. आज मैं बना रही हूँ Vagani Breakfast Recipe है ये। बहुत इजी एंड सिंपल सी रेसिपी है, बहुत जल्दी भी बन जाएगी। आप अपने नाश्ते के टाइम पे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाते हैं। देखिए, मैंने इधर एक बड़ा बर्तन रख लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे थोड़े से राया और ज़ीरा और थोड़े से कड़ी पत्ता। इन सबको भुनने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई प्याज। अभी हम प्याज को डाल के प्याज को भी अच्छे से पका लेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर और टमाटर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए इन सबको अच्छे से पका लेंगे प्याज टमाटर को। देखिए, प्याज टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। अभी हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच नमक डाल देंगे। देखिए, मैंने हल्दी और नमक को डाल दिया है। अभी हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मैंने प्याज टमाटर और सारे मसालों को अच्छे से पका लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे दो चम्मच दूध। दूध डालने से वगनी अच्छी नरम बनती है। आप नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। अभी हम दूध को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और वगनी की भाजी रेडी है। अभी हम गैस को ऑफ़ कर लेंगे। देखिए, मैंने अभी इधर एक बड़े बर्तन में चुरमुरे ले लिया है। चुरमुरे आपको किसी भी किराने स्टोर में मिल जाएंगे। अभी हम इसमें डालेंगे पानी। देखिए, मैंने पानी को डाल दिया है। अभी हम इसको पाँच छः मिनट के लिए अच्छे से भिगो देंगे। देखिए, पाँच छः मिनट के बाद चुरमुरे अच्छे से भीग चुके हैं। अभी हम निचोड़ कर चुरमुरे को निकाल लेंगे। देखिए, मैंने फिर से गैस को ऑन कर लिया है और अभी हम इसमें डालेंगे भीगे हुए चुरमुरे। देखिए, मैंने चुरमुरे को डाल दिया है। अभी हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मैंने चुरमुरे को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, माशाल्लाह हमारी वगनी बन के रेडी है। आप इसको नाश्ते के टाइम पे ज़रूर ट्राई करें। बहुत इजी एंड सिंपल सी रेसिपी है और ये ज़्यादातर कर्नाटक के साइड बनाई जाती है और मैं भी कर्नाटका से हूँ तो मैंने भी शेयर कर दिया।
देखिए, मैंने इधर वगनी को सर्व कर लिया है दही के साथ और प्याज के पकौड़ों के साथ। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताएं। अगर मेरी ये वगनी की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और अपने घर पे भी ज़रूर ट्राई करें। इंशाल्लाह आपको रेसिपी पसंद आएगी। अल्लाह हाफिज़।